नमस्कार, ABPLIVE में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं जबलपुर शहर के प्रसिद्ध अस्थि रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अखिलेश गुमास्ता। डॉक्टर साहब, आज हम आपसे जोड़ों के दर्द के बारे में बात नहीं करेंगे कि उसमें क्या इलाज हो सकता है। आपने एक यूनिक जो है श्री रामचरितमानस जो जन जन के मन में बसा हुआ है, एक हमारा <clears throat> महाग्रंथ है सनातन धर्म का, उसका अंग्रेजी में एक तरह से शब्दशः पद्य शैली में अनुवाद किया है। पहले तो बताएं कि ये करने के पीछे क्या आपकी मंशा थी और ये इस अंग्रेजी में करने से ये कहाँ तक प्रचार हुआ रामायण का?
सबसे पहले तो जो आपने बोला ना जोड़ों में दर्द, तो यहाँ ये काम जोड़ने का है। ये रामायण जिस तरह जोड़ेगी वो विश्व में निश्चित रूप से पूरी मानवता को जोड़ने का काम करेगी। दूसरा शब्द वर्ड फॉर वर्ड नहीं है ये अपना ओरिजिनल एक वर्क है।
जी,
सिंपली एक कोई प्रसंग लिया, उसके क्या भाव है, उसके भाव को अंग्रेजी में उतारने का कार्य किया है, लेकिन मीटर्स वही हैं। <clears throat> एक मैं आपको उदाहरण देता हूँ, लेकिन कुछ चौपाई हैं जो कि मन में, अंदर में, आत्मा तक बसी हुई हैं, उनको हम बिल्कुल नहीं बदल सकते, तो बदल नहीं पाए और उनको जो कहते हो रखने का प्रयास किया। अच्छा, मीटर्स वही हैं तो उसको उस तरह लयबद्ध गा भी सकते हैं, जैसे राम नाम मणिदीप धरु जीह देहरी द्वार, तुलसी भीतर बाहर हु जो चाहसी उजियार। Place on the door sill tongue Ram's name lamp jewel, Tulsi for enlightening inside out as well. तो ये जो मीटर्स रखने में मज़ा आनंद ये आया कि वह जो चाहता है वो भले ही शब्द बदल गए हों, देखो वर्बेटिम ट्रांसलेशन नहीं है ये एक अपने आप में एक ओरिजिनल वर्क है, लेकिन तुलसीदास जी का बेस है, वाल्मीकि रामायण भी है, कंब भी है, एजुथेचन है, श्रीमोल की आंध्रा रामायण है, तो ऐसे बहुत सारे आध्यात्म रामायण है जहाँ के प्रसंग ज़्यादा ऐसा लगा कि प्रासंगिक भी हैं और ज़्यादा <clears throat> भाव प्रवण हैं और ज़्यादा बैठते हैं, आज की युगानुकूल है, उनको रखने का प्रयास किया।
तो हम इसको कह सकते हैं कि चूंकि आंग्ल भाषा बोलने वाले अमेरिका के बाद सबसे ज़्यादा हिंदुस्तान में ही है, तो न्यू जनरेशन की रामायण है।
बिल्कुल नेक्स्ट जेन रामायण है और ये उस भाषा में कंफर्टेबल भी अनुभव करते हैं। बल्कि भारतीय हम जो हिंदी पढ़ें, लेकिन अभी भी एक तो बाइलिंगुअल हो गया है पूरा कोर्स और पूरा करिकुलम, तो बाइलिंगुअल में इंग्लिश में बहुत सारी साइंस है, मैथ्स है, सब भाषाएं इंग्लिश में होती है। तो यदि अंग्रेजी में होगा तो निश्चित रूप से प्रोफेशनल्स को भी मदद करेगी। जुडिशियल अभी भी हम पूरी जुडिशियल कार्यवाही पूरी अंग्रेजी में होती है, तो जुडिशियल में एडवोकेट्स को, रिसर्चर्स को, लिटरेरी पर्सन्स को, सेंट्स को, स्टूडेंट्स को, सीकर्स को और रीडर्स को, सबको इसमें आनंद आने वाला है। और न जाने क्यों, मैंने तो लिटरेचर सिर्फ 10th class तक पढ़ा, लेकिन न जाने क्यों लोग बोलते हैं, इस पर PhD भी हो रही है, लोग बोलते हैं कि नहीं ये जो है एक लिटरेरी का एक अद्भुत ग्रंथ हो गया है। तो ईश्वर की इच्छा जिससे कराना था उनने करा लिया और आज ये पॉपुलर हो रही है। मैं इंग्लैंड गया तो वहाँ पर पहले से मौजूद थी, अमेरिका पहुँच रही है, जहाँ जहाँ साउथ इंडिया के लोग भी इसको, चूँकि रामचरितमानस वो पढ़ नहीं पाते और जानते हैं कि ये अद्भुत ग्रंथ है, तो मुख्य धारा रामचरितमानस की, जैसे रामायण दर्शनम कन्याकुमारी, अवधि, हिंदी तो कुछ समझ भी लेते हैं, अवधि तो हम लोग भी नहीं समझ पाते जो हिंदी जानते हैं, तो अवधि तो और कठिन भाषा है, तो उसको सरल अंग्रेजी हो, लिटरेरी टच भी हो और लोगों को सब प्रकार के लोग पढ़ सके, विद्यार्थी जो नौसिखिया है वो भी पढ़ सके और लिटरेरी इंग्लिश का जो प्रोफेसर है उसको भी आनंद आए।
मतलब बहुत लोग अवधी नहीं समझ पाते या संस्कृत नहीं समझ पाते। हाँ, तो आपको कभी फीडबैक मिला कि ये जो अंग्रेजी में आपने रामायण की, तो दुनिया में इसका प्रसार उसके बाद ज़्यादा बढ़ा, या लोगों ने दुनिया, यूरोप, अमेरिका में भी इसको पढ़ा और हमारे भगवान रामचरितमानस के बारे में या भगवान रामचरित के चरित्र के बारे में जाना उन्होंने?
वर्ल्ड रामायण कॉन्फ्रेंस जब हमने की तो विदेशों से जो लोग आते हैं इसी आकर्षण में आते हैं और विश्व भर के लिटरेरी पर्सन्स, अभी थाईलैंड से बहुत बड़ा ट्रूप अभी आया था, 20 लोगों का जो इकट्ठा बैठा, अभी हमने इंडो थाई रामायण फोरम बना लिया और उनके साथ काम करते हैं। अभी एक किटी पोंग करके व्यक्ति आए थे, मैंने अंग्रेजी में उनसे बात शुरू की तो बोले नहीं मैंने तो रामायण पढ़ ली है और उसके बाद मैं संस्कृत की स्टडी कर रहा हूँ। एक फिलिप बेनॉइट फ्रांस से आए, फ्रांस के फिलिप बेनॉइट से जब बात की बोले नहीं मैं प्रेरित होकर मैंने वाल्मीकि रामायण पढ़ना शुरू किया और छोटा सा काम किया। तो मैंने बोला क्या काम किया छोटा सा, तो उन्होंने बोला कि वाल्मीकि रामायण में फ्रेंच में अनुवाद किया। 14 वर्ष लगे उन्हें फ्रेंच में अनुवाद करने में।
फ्रेंच में कर दिया।
तो ऐसे मोटिवेशन का काम हम कहते हैं भक्ति भाव, और उस भाव से ना देखें जिस भाव से हम लोग राम को देखते हैं, लेकिन एक संस्कृति के भाव से भी यदि देखेंगे तो रामायण के प्रति, भारत के प्रति, उन भारत के दर्शन के प्रति, भारत की सोच के प्रति उनका जब आकर्षण होगा तो निश्चित विश्व में शांति प्रवाहित करने का काम जो भारत ने किया। और ये तो एक अद्वितीय क्षण है जब हम 22 जनवरी को ये दिव्य दिन मना रहे हैं। किसी विश्व के इतिहास में कहीं ऐसा नहीं हुआ है कि शांति से किसी ने, एक धर्म ने अपने भाव को समर्पण करते हुए, क्योंकि उन्होंने भी यदि हम देखें तो उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में बिना आंदोलन करे चुपचाप उनको नतमस्तक होकर मान लिया। ये भी एक बड़ी बात है क्योंकि विश्व में इस तरह का कोई भी उदाहरण दूसरा नहीं है कि हिंदू समाज बहुसंख्यक होते हुए भी धैर्य के साथ ये प्रतीक्षा करता रहा और वो क्षण 500 साल बाद मिला है। उस क्षण की तो तुलना की नहीं जा सकती।
डॉक्टर साहब ये बताइए, ये जो अंग्रेजी में रामायण आपको, उसको प्रेरणा कहाँ से मिली आपको, कितना वक्त लगा और कितने दोहे और छंद है इसके अंदर?
हाँ, लगभग इसमें मेरे ख्याल है 5000 वर्सेस हैं और उससे भी मैंने काउंट तो नहीं किए, लेकिन 5000 वर्सेस होने चाहिए। 800 पेज की है रामायण ये, और प्रभात प्रकाशन ने प्रकाशित की है। लेकिन 2020 2000 सन की बात है, उस समय 4 साल का मेरा बेटा था, उसको मैंने रामायण की, हम लोग शाम रात में सोते समय कहानियाँ सुनाते थे, महाभारत रामायण इस तरह की कहानियाँ, अहिल्या की, शिव जी की। तो रामायण की जब सुना रहे थे तो उसको बताया कि फिर राम जी को 14 वर्ष का वनवास हो गया। तो उसने पूछा कि पापा 14 यानी कितने होते हैं? तो मैंने कहा 14 यानी 14 होते हैं। वो समझ गया और सो गया, और मैं समझ गया और सो नहीं पाया, रात भर नहीं सो पाया कि रामायण हमारे यहाँ बचपन से सुनी देखी जा रही है, हमने रामायण को मांगी ना होना केवट आना अपनी करिकुलम में भी हिंदी में पढ़ा है, तो ये आगे जाके कालजयी जो ग्रंथ है ये क्या बस सालजयी रह जाएगा, इसके आगे वाली पीढ़ी पर नहीं जाएगा। तो मैंने अंग्रेजी के बहुत सारे विद्वानों को संपर्क किया, उनसे बोला कि इसमें कुछ करिए, तो बोले नहीं ये देखिए राधा कृष्णन जी ने लिखी हुई है, और भी लोगों को दिखाया, लेकिन वो प्रोज था, वो एक
मतलब गद्य शैली,
गद्य था। तो हमको लगा नहीं इसको वर्सेस में होना चाहिए, क्योंकि हमारे जितने प्राचीन ग्रंथ हैं सब वर्सेस में हैं, और दूसरा प्राचीन ग्रंथ है वर्सेस में नहीं है अकेला। हम होमर ने कहा है, अंग्रेजी के विद्वान ने, कि <clears throat> ये जो पोएटिक होता है भाषा वो ज़्यादा पेनिट्रेशन होता है उसका, तो पेनिट्रेटिंग लैंग्वेज पोएटिक होती है, तो पोएटिक मीटर्स में हो, तो पोएटिक मीटर्स का ध्यान रखते हुए हमने मीटरिंग की है। कपलेट 13-11 मीटर्स के हैं, सोरठा जिसको कहते हैं वो डिफरेंट टाइप के कपलेट होते हैं, वो 11-13 है, और जो क्वाड्रुप्लेट्स हैं वो 16 के 16 मात्राओं के हैं, तो वो एक मीटर्स का ध्यान रखते हुए बनाई गई है।
वो कब से लिखना चालू किया, कितना वक्त लगा, और चूंकि इतना संवेदनशील विषय था तो क्या इसके विद्वानों से भी अप्रूवल लिया क्या पहले आपने पब्लिकेशन से?
हाँ, विद्वानों से अप्रूवल तो नहीं लिया। हाँ, पिताजी विद्वान थे, मैंने कहा नहीं, उन्होंने बोला कि नहीं प्रेरणा ईश्वर की है, तुम लिखना शुरू करो, और कोई कंट्रोवर्सी इसमें नहीं हुई, कभी कोई कंट्रोवर्सी अभी तक तो नहीं आई, अब आगे कह नहीं सकता, लेकिन
अब सुना छठवां कौन सा संस्करण आने वाला है इसका?
हाँ पांचवा संस्करण है, ये पांचवा संस्करण है, लोगों तक पहुंची है।
पांचवा है। तो एक मुझे बताएं वक्त कितना लगा? इतना आसान विषय तो था नहीं, अवधि की रामायण पढ़ के फिर उसको उस विषय में अंग्रेजी में ले जाना, तो कब से शुरू किया और वक्त कितना लगा?
हाँ जी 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 जी, मैंने 13 जुलाई 2004 को गुरु पूर्णिमा के दिन से भगवान का याद करके शुरू किया, और फरवरी 2010 में ये पूरी हुई। जी, 10 में पूरी हुई।
फरवरी 2010 में। फिर इसका विमोचन वगैरह कैसे?
फिर वो 2011 में दिल्ली में फिक्की ऑडिटोरियम में <clears throat> Ritambhara जी, आडवाणी जी और लाहौटी जी, उनके जस्टिस लाहौटी जी जो सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस रहे, वो उनके द्वारा इसका विमोचन किया गया।
जैसे मतलब ये बताएं कि ये प्रभात प्रकाश आपको फीडबैक मिला होगा, दुनिया के कितने देशों में ये अब ये रामायण जा रही है और पढ़ी जा रही है?
हाँ, मैं एक्चुअली प्रभात प्रकाशन से पूछता रहता हूँ और वो बताते रहते हैं, लेकिन संख्या ऐसे पांचवा ये है इसलिए क्योंकि मैं रॉयल्टी तो लेता नहीं हूँ, और रॉयल्टी लेना मेरा विषय भी नहीं है, और रॉयल्टी इसलिए नहीं लेना था कि गीता प्रेस से तुलसीदास जी ने नहीं ली, ना उनके परिवार वालों ने ली, ना वाल्मीकि जी ने ली, तो फिर मैं उनसे तो बहुत नीचे हूँ और उनका तो अंश मात्र भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी रॉयल्टी लेना एक कर्तव्य है। मैंने रामायण जब लिखी, और हर भारतीय का दायित्व है, चाहे किसी भी धर्म को मानता हो, किसी भी पंथ को मानता हो, हर भारतीय का दायित्व है कि वो जो है एज ड्यूटी इसका प्रचार प्रसार करे, एज ड्यूटी उसको पढ़े, उसका स्वाध्याय करे, उसका रेसिटेशन करे और आगे आने वाली पीढ़ी को और अधिक शिद्दत के साथ वो रामायण पहुंचाए।
तो ये थे डॉक्टर अखिलेश गुमास्ता, जिन्होंने अंग्रेजी में रामायण को उसी गद्य पद्य शैली में लिखा है और जो नेक्स्ट जेन रामायण भी कही जा रही है और जिसको नई पीढ़ी पढ़ सके और हमारे जो भगवान राम का चरित्र है उसको अपने आत्मसात कर सके जीवन में। Ajay Tripathi, ABP news, Jabalpur.